हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में वन टक्स ब्लाउज़ का फुल कटिंग और स्टिचिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर बैक पार्ट का कटिंग करना है। अस्तर के कपड़े को खोल करके चौड़ाई में हमें जितना ज़रूरत है उतना कपड़े को फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से अच्छे से हाथों से इसे फिनिशिंग कर लेंगे और कटिंग करने से पहले आप मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े पे दोनों पे ही अच्छे से प्रेस करें। तो मैं इसे छत्तीस साइज़ में बना रही हूँ। सबसे पहले देखिए यहाँ पर हमें एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेना है। इस तरीके से फैब्रिक को सीधा कर लेंगे और यहाँ पर हमें टोटल लेंथ लेनी है। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लेंथ आप लीजिएगा। तो टोटल लंबाई मैंने रखी है यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। अब देखिए शोल्डर का नाप रखेंगे साढ़े पाँच इंच पर, यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच पे मार्किंग करेंगे और आर्म होल लेने हैं हमें पौना छः इंच। शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं मैंने पौना छः इंच। अब हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है। तो चेस्ट का चौथा भाग होगा यहाँ पर नौ इंच और दो दो इंच मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा रख रही हूँ मार्जिन के लिए। मार्जिन आप डेढ़ इंच का भी ले सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर दी है। बैक पार्ट के आर्म होल की गोलाई डीप नेक में आपको सवा एक इंच पर लेनी होती है। तो इस तरीके से आर्म होल का गोलाई मैंने कर दी है। अब हमें लेना है कमर का मेजरमेंट। कमर है तीस इंच, उसका चौथा भाग रखेंगे साढ़े सात इंच, दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर की प्लेट्स के लिए। हाफ इंच ऊपर की तरफ करते हुए हमने मार्क कर लेना है। और इस तरीके से देखिए मेरे बैक पार्ट की मार्किंग पूरी हो गई है। अब हमें इसे कट करना है। बैक पार्ट की मार्किंग और कटिंग देखिए मैंने कर ली है। इसके बाद हमें फ्रंट पार्ट जो है वो कटिंग करना है। तो फ्रंट पार्ट आप चाहें तो पहले पेपर पे भी कट कर सकते हैं, उसके बाद उसे कपड़े पर रख कर कट कर सकते हैं और या फिर आप डायरेक्ट ही कपड़े पर कट कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अस्तर के कपड़े को इस तरीके से देखिए यहाँ पर फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद नीचे से आपको आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। आधा से एक इंच की मार्किंग आप एक्स्ट्रा में यहाँ पर कर लें और फिर इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है, जैसे हमने बैक पार्ट की ली थी उसी तरीके से। आप चाहें तो बैक पार्ट को रख कर के भी मार्किंग कर सकते हैं, मैं अलग से आपको करके दिखा रही हूँ। तो टोटल लेंथ यहाँ पर रख लेंगे साढ़े चौदह इंच। जो एक्स्ट्रा लेना था वो मैंने नीचे से ले लिया है, बाद में हमें यहाँ पर इसे बढ़ाना होगा।
तो यहाँ पर देखिए एक लाइन बना लेंगे और इस तरफ से आपको दो से ढाई इंच एक्स्ट्रा छोड़ देना है। एक लाइन बना लेनी है यहाँ पर। दो से ढाई इंच आप एक्स्ट्रा यहाँ पर छोड़ दीजिएगा, मैंने दो इंच छोड़ा है। और साढ़े पाँच इंच पे यहाँ पर मार्क करेंगी। जो लाइन हमने बनाई है इसे छोड़ते हुए ही सारी मार्किंग आपको कर लेनी है। शोल्डर साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लेने हैं पौना छः इंच, चेस्ट का चौथा भाग रखेंगे यहाँ पर हम नौ इंच, दो इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे मार्जिन के लिए। इस तरीके से लाइन बनानी है। कमर का चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच, दो इंच का एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन। तो इस तरीके से मार्जिन और फिटिंग की लाइन दोनों मिला लेनी है। अब इसके बाद हमें आर्म होल का शेप देना है। तो ये मैंने शेप दिया और ये रहा फ्रंट का। तो फ्रंट का आर्म होल हम थोड़ा सा गहराई अंदर की तरफ देते हुए कट करते हैं। तो इस तरीके से आधा इंच अंदर की तरफ लेते हुए मैंने इसे कट कर दिया है। अब हमें बाकी दूसरी मार्किंग करनी है। गले की चौड़ाई रखी है इसमें मैंने ढाई इंच की और गले की टोटल लंबाई रखी है साढ़े छः इंच। आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। यहाँ पर चौकोर एक बॉक्स बना लेंगे और इसके बाद आपको राउंड शेप देना है या कोई और शेप बनाना चाहें तो आप अपनी पसंद से बना सकते हैं। ये मार्किंग कर लेने के बाद अब देखिए आपको मार्क करना है यहाँ पर। तो यहाँ से आपको लेना है पौना चार inch, three point seven five inch. ऊपर से टक्स पॉइंट रखेंगे हम साढ़े दस इंच पे, टेन पॉइंट फाइव इंच पे, और एक सीधी लाइन यहाँ पर बना लेंगे इस तरीके से। ये टक्स पॉइंट वाली जो लाइन है यहाँ पर आपको विड्थ में भी पौना चार इंच लेना है, थ्री पॉइंट सेवन फाइव इंच। इस लाइन को आप नीचे की तरफ मिला लें इस तरीके से। पहले इतना ऊपर का पार्ट में कट कर लेती हूँ। अब देखिए हमें यहाँ पर क्या करना है, टक्स की विड्थ रखनी है। तो साढ़े तीन इंच का टक्स ले रही हूँ मैं यहाँ पर। दोनों तरफ से हमें मार्किंग करनी है पौना दो इंच, पौना दो इंच पे। 1.75 इंच इस तरफ से और 1.75 इंच ही इस तरफ से लेना है आपको। यहाँ पर देखिए टक्स को थोड़ा सा इस तरीके से घुमाते हुए लीजिएगा, जैसे कि हम प्रिंसेस कट में शेप देते हैं उसी तरीके से। अब देखिए हाफ इंच हमें इसे नीचे की तरफ बढ़ा लेना है, क्योंकि जब हम ये टक्स कटिंग करते हैं और इसे सिलते हैं तो हमारा यहाँ पर पार्ट कम हो जाता है, लेंथ कम हो जाती है, तो आधा इंच आपको नीचे की तरफ बढ़ा लेना है। अब हमने ये जो टक्स यहाँ पर लिया है इसका एक्स्ट्रा जो मार्जिन रहेगा वो आपको साइड में बढ़ाना है। तो ऊपर की तरफ से हाफ इंच बढ़ाएंगे हाई हुक की पट्टी के लिए और इसे नीचे की तरफ मिला देंगे। देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा कपड़ा कम रखा तो इस वजह से पूरा मार्जिन यहाँ पर बराबर नहीं आ पा रहा है, तो मैं इसे साइड में थोड़ा एडजस्ट कर लूँगी, यहाँ पर बढ़ा कर ले लूँगी। आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर एक तरफ से हाई हुक की पट्टी की तरफ से आपको लेना है पौना दो इंच प्लस आधा इंच मार्जिन एक्स्ट्रा लेना है और इस तरफ से आपको पौना कमर वाली तरफ से पौना दो इंच का मार्जिन एक्स्ट्रा लेना है, तभी ये दोनों तरफ एडजस्ट हो जाएगा और टक्स का जो मार्जिन है आपका वो बिल्कुल बराबर से आ जाएगा। तो टक्स की लेंथ आ रही है यहाँ पर पाँच इंच की, इस तरीके से पाँच इंच पर हमने यहाँ पर मार्क कर लेना है। ये देखिए मार्किंग को शेप में कर लेंगे और यहाँ से भी हमें एक्स्ट्रा इसे मिला देना है कमर वाली तरफ। तो ये पार्ट देखिए हमारा पूरा हो गया है। इसका जो बीच का टक्स है इसको आपको दोनों तरफ एडजस्ट करना है, हाई हुक की पट्टी वाली तरफ भी और कमर वाली तरफ भी। तो दोनों तरफ आप एक्स्ट्रा मार्जिन लीजिएगा, तभी आपका जो फैब्रिक है वो बराबर रहेगा। तो मार्किंग मेरी पूरी हो गई है, अब हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए आपको इसे कट करना है। इस तरीके से हमें पूरा पार्ट कट कर लेना है और इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेना है। इसका स्लीव्स का कटिंग मैं आपको नहीं बता रही हूँ क्योंकि उसका डिज़ाइन मैं बाद में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इस तरीके से सभी पार्ट देखिए हमने कट कर लेना है। अब टक्स वाला जो पार्ट है वो आपको कैसे कट करना है, दोनों तरफ से आपको हाफ हाफ इंच मार्जिन का छोड़कर कट करना है। ये हमारा सिलाई मार्जिन रहेगा, तो इसे आप इस तरीके से कट कर लें। अब देखिए बैक पार्ट का नेक भी हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर गले की चौड़ाई रखी है ढाई इंच की और गले की लंबाई रखी है दस इंच। आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा करके या डिज़ाइन वाला गला जैसा भी आपको बनाना है आप वो बना सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल राउंड नेक बनाकर आपको दिखा रही हूँ क्रॉस पट्टी के साथ। तो इसे मैं क्रॉस पट्टी के साथ बनाऊंगी, आप चाहे तो सिलाई लगाकर पलटा कर भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए दोनों पार्ट मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिए हैं मेन फैब्रिक के ऊपर। अब हमें करना है इसका स्टिचिंग। तो सबसे पहले गले को कट कर लेंगे बैक पार्ट के और इसे रखना है हमें इस तरीके से। तो मैं इसमें क्रॉस पट्टी लगाऊंगी, इसलिए मैंने ऊपर की तरफ फैब्रिक को उल्टा करके रखा है। दोनों तरफ अच्छे से पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है। और अब हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है, तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाएंगे देखिए इस तरीके से। अब हमें दोनों तरफ अच्छे से कपड़े को हाथों से फिनिशिंग करते अच्छे से हाथों से फिनिशिंग कर देनी है इस तरीके से। और सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। सभी तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को मैंने कट कर दिया है। अब देखिए हमें यहाँ पर सेंटर में एक छोटा कट लगाना है और चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगाएंगे दोनों ही तरफ। इस तरीके से कमर में प्लेट्स अटैच करनी है।
तो बैक पार्ट तैयार हो गया है, अब हमें फ्रंट पार्ट तैयार करना है। तो देखिए पार्ट को, दोनों पार्ट को आमने सामने की तरफ रखिएगा और इस तरीके से सिलाई लगानी है। टक्स के कॉर्नर पर भी सिलाई लगा लेंगे। चारों तरफ से सिलाई लगा करके इसे पूरा कर लेंगे और जितना भी कपड़े का एक्स्ट्रा पार्ट निकल रहा है बाहर की तरफ इसे कट करके निकाल देना है। सभी तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को मैंने कट करके निकाल दिया है। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से तैयार कर लेना है और अब इसका डॉट बनाना है। तो इस तरीके से देखिए पकड़ेंगे इसे और अब यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। कोई भी पार्ट को आपको खींचना नहीं है, बराबर पकड़ते हुए ही सिलाई लगानी है। तो ये इसका डॉट बन गया है देखिए इस तरीके से। तो देखिए दोनों डॉट मैंने यहाँ पर बना लिए हैं और अब हमें हाई हुक की पट्टी यहाँ पर अटैच करनी है। तो अस्तर के साथ मेन फैब्रिक को हमें अटैच कर देना है और एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को कट करके निकाल देना है। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कट कर दिया है। यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच कर लेना है और एक सिलाई पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की लगा देनी है। अब इसे ऊपर की तरफ पलटते हुए एक सिलाई हमें इस तरीके से यहाँ पर लगा लेनी है। तो हाई हुक की पट्टी देखिए मैंने यहाँ पर अटैच कर ली है। अब हमें दूसरी तरफ से लगा लेनी है हुक की पट्टी। तो यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच कर देंगे और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए लगा लेंगे। पट्टी को हमें अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। दोनों पार्ट रेडी करने के बाद एक दूसरे के ऊपर रखकर चेक कर लेने हैं कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। अब देखिए गला बनाने के लिए मैं यहाँ पर क्रॉस पट्टियों को जोड़ रही हूँ। तो इस तरीके से पट्टियों को जोड़ लेना है। गला बनाने के लिए सवा एक इंच की पट्टियाँ आपको कट करनी है गले पर अटैच करने के लिए। अब नीचे की तरफ हमें इस तरीके से देखिए कमर पट्टी लगा लेनी है आगे और पीछे के पार्ट में। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे और कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। तो देखिए कमर पे यहाँ पर फिनिशिंग हो गई है। दूसरे वाले पार्ट में भी हमें इसी तरीके से कर लेना है और बैक साइड में भी इसी तरीके से पट्टियों को अटैच कर लेना है।
कमर पट्टी लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और अब हमें शोल्डर अटैच करने हैं। तो मैं यहाँ पर गला पट्टी जो लगा रही हूँ, फ्रंट से लेके पूरा बैक साइड तक हम अटैच कर लेंगे। इसके लिए हमें शोल्डर को अटैच कर लेना है। तो पहले यहाँ पर इसे रखकर बराबर से चेक करेंगे। अब हमें शोल्डर अटैच कर देने हैं। तो गले के यहाँ से आधा इंच का मार्जिन रखेंगे ऊपर की तरफ से और शोल्डर को अटैच कर देंगे। एक सिलाई इसके ऊपर गले की तरफ उतारते हुए लगा लेनी है हमें। तो ये सिलाई देखिए मैंने लगा दी है और इसके बाद आपको गले में पट्टी लगानी है। तो यहाँ पर देखिए मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर का मार्जिन लेते हुए हमें पट्टी को रखना है इस तरीके से और स्टिच करना है। पट्टी को आप हल्का सा खींचते हुए लगाइएगा तो इससे गले की फिटिंग जो है वो बहुत ही अच्छी आएगी। ये देखिए इस तरीके से, बहुत ज़्यादा भी नहीं खींचना है आपको और एकदम ढीला भी नहीं छोड़ना है, हल्का सा पट्टी को खींचते हुए लगाइएगा। तो देखिए पट्टी अटैच करने के बाद आपको पूरे नेक पे छोटे-छोटे कट लगा देने हैं थोड़ी-थोड़ी दूरी पे, और अगर गले के अंदर फैब्रिक ज़्यादा है एक्स्ट्रा तो उसे भी कट करके निकाल देना है। अब देखिए एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। ये सिलाई हमें एकदम कॉर्नर पर लगानी है और ध्यान रखिएगा गले पे लगाने के लिए आपको पट्टी को उरेब में यानी कि क्रॉस में ही कट करना है। तो मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा पट्टी को कट करके निकाल रही हूँ। बस अब मुझे जितना यहाँ पर फोल्ड करना है उतना ही मैं पट्टी को रख रही हूँ, बाकी एक्स्ट्रा पट्टी को मैंने कट करके निकाल दिया है। अब देखिए हमें इसे फोल्ड कर लेना है, तो इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेंगे। अच्छे से फिनिशिंग के साथ पट्टी को फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो इस तरीके से भी आप अपने ब्लाउज़ का नेक बना सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ। तो देखिए गले पर फिनिशिंग के साथ मैंने पट्टी अटैच कर ली है और इसी के साथ ये मेरा जो पार्ट है वो बन करके तैयार हो गया है। इसका स्लीव्स का डिज़ाइन मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स आप आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।